Hello guys, welcome to SSE Tiyari. इस वीडियो में हम continue रखेंगे अपनी SSE CGL 2018 के मेंस की सीरीज. हमने अब तक कर लिये थे, question number 50 तक questions, 11 September की quant shift के. ठेक है, तो हम continue रखते हैं, इस वीडियो में हम करेंगे 51 से लेके 75 तक questions solved. तो 51st question का हमारा, if the radius of a right circular cylinder is decreased by 20% while its height is increased by 40%, then the percentage change in its volume will be how much? ठीक है भी? तो इनने क्या बुला? radius को उनने 20% घटा दिया. मानलो, initially radius था R, अब वो अगर 20% घट गया तो कितना हो जाएगा? 4 by 5 R, similarly, H क्या है? H को 40% बढ़ा दिया. तो initially अगर height हमारी H थी, फिर 40% बढ़ने पर कितनी हो जाएगी हो? यह आगए हमारी नई height, यह आगए हमारा नए radius. पुरानी volume कितनी होगी भाई? पाई R square H, correct? नई volume कितनी हो जाएगी? नई volume हो जाएगी है मेरी पाई. अब हमारा radius का है? 4 by pi R, 4 by 5 R, तो 4 by 5 R का whole square, into H, यानिकी 7 by 5 H. अब यह इसको हम कैसे लिख सकते हैं? पाई R square H, into 4 by 5 का square, यानिकी 16 by 25, into 7 by 5. तो यह value क्या हो गई? 112 by 125, पाई R square H के बराबर. यह आगए हमारी नई volume? ठीक है? अब नई volume आप खुद देखो, पुरानी volume थी पाई R square H. यह volume कितनी है? 112 by 125 पाई R square H, यानिकी पुरानी volume से कम. तो यह decrease हो रहा है, तो सबसे पहले तो increase वाले options हटा दो. ठीक है? यह दो options हमारे eliminate हो गए, हमारे पास क्या है? No increase or decrease, या फिर 10.4% का decrease. तो आप simply बता सकते हो भई, no increase or decrease तो होई नहीं सकता, क्योंकि हमारी जो नई volume है, वो इससे कम है, correct? तो हमारा option क्या बसता है? केवल A. अब इससे solve करना है, तो आप solve भी कर सकते हो. परसेंटेज, change कैसे निकालोगे? पुरानी volume, या फिर नई volume क्या लो? नई volume minus पुरानी volume upon पुरानी volume into 100. तो यह हमें निकालना है, V1 क्या है हमारा? 112 by 125 pi r square h minus pi r square h upon pi r square h. तो यह pi r square h से तो यह कटी जाएंगे, हमारे पास क्या होचेगा? और यहापे into 100 भी करना है, ठीक है? हमारे पास बचेगा 112 by 125 minus 1 into 100, यानिकी यह हो जाएगा, 112 minus 125, यानिकी minus 13 by 125 into 100, 25 से 100 हो गया, 4 times, यह गया, 5 times, तो minus 52 by 5, यह आजाएगा, minus 10.4 percent के बराबर. तो मारा answer क्या आजाएगा, option number A, ठीक है? तो यहाँ logic से भी आप जा सकते थे, सीधा options ही eliminate करते तो, हमारे यह 3 options ही eliminate हो गए थे, तो बचता है यह एक option था, ठीक है? अगला question देखता है, अब इस question में क्या बोला है? In triangle ABC, angle A is equal to 52 degree, O is the ortho center of a triangle, B, O and C, O meet A, C and A, B at E and F respectively, if the bisectors of angle O, B, C and O, C, B meet at P, then the measure of angle B, C is equal to how much? तो भी triangle की बात हो रही है, तो हमने यह triangle बना लिया, A, B, C, A, B, C. फिर क्या बोला है, angle A है, bound degree, तो यह bound degree के बराबर ले लिया, अब O ortho center है, तो ortho center कैसे बनता है भी? ortho center बनता है, altitudes के intersection point पे, तो altitudes बना लिया हमने vertices से, थोड़ी कलाक बन गई, यह हो गई मारी altitudes, ठीक है, अब फिर क्या बोला है, यह point है, O, B, O and C, O, meet at, meet A, C and A, B at, E and F, B, O, काम पे meet कर रहा है, E पर, और C, O meet कर रहा है, F पर, ठीक है भी? अब यह बोल रहा है, कि हाँ से angle O, B, C से, यानि कि इस angle से, और angle O, C, B, यानि कि यह angle, इन से इन्होंने एक bisectors बनाए, bisectors बनाए और वो एक point पे meet कर रहे हैं, वो point कौन सा है, वो point है, P, ठीक है भी? अब हमें angle B, C की value बतानी है, यानि कि इस angle की हमें value बतानी है, तो सबसे पहले आपको ortho center की अगर property आदो, तो ortho center क्या angle बनाता है भई? यह angle होता है, जो angle इसके opposite होता है, यानि कि 180 माइनस angle A, यानि कि इस case में आजेगी 128 degree, आप normally भी देखो, quadrilateral A, F, O, E पर नजर मारो, भई यह दोनों angle तो 90 degree है, ठीक है, तो 180 degree तो इनका इसम हो गया, अब बचे हो यह दो angles का सम 180 degree होना चीए, तो यह angle कितना आजाएगा? यह angle आजाएगा आपका 128 degree के बराबर, तो यह vertically opposite है, तो angle BPC भी क्या हो जाएगा? angle BPC, वो भी बराबर हो जाएगा 128 degree के, अब हमारे पास angle BPC आगया, तो अब आप पूरा triangle छोड़ दो, सिर्फ triangle BPC पर नजर मारो, BPC के हिसाब से angle B और angle C, यह क्या है? वह internal angles है, right? angle by sector से, internal angle यह meet कर रहे हैं, एक point पे, और यह point क्या होता है? जब भी angle by sectors हमारे meet करते हैं, वो point होता है, in center, correct? internal यह meet कर रहे हैं, तो यह point हो जाएगा in center, और in center के हमने property पढ़ी हुई है, कि यह जो angle BPC है, BPC यह बराबर किसके हो जाएगा? 90 प्लस angle इस case में जो होगा O, प्लस angle O by 2, correct? O by 2, तो जाएगा 90 प्लस angle O, हमने निकाली लिया, यानि कि BOC, कितना ते 128 degree तो 128 by 2, तो 90 प्लस 64, यह आजाएगा है, 164 degree के बराबर जो होगा answer number 2, अगला question क्या है, A started a business with capital 54,000 and admitted B and C after 4 months and 6 months respectively, at the end of year, the profit was divided into ratio 1 is to 4 is to 5, then what is the difference between the capitals invested by B and C, तो B हो गया A की capital, B और C, इन्होंने कैसे की गई भई? पचा, 54,000 तो A ने invest किये, ठीक है, 54,000 A ने invest किये, कितने time तक invest कियोंगे? वही पूरे एक साल तक, तो यानि कि 12 मन्त, फिर क्या गरा? आफ्टर 4 months, यानि की 4 महीने बाद, B और C, B आया और उसने कुछ investment कियोंगी, माल लेते हैं उसने investment की X, कितने time के लिए करी? 8 महीने के लिए, और 6 महीने बाद आया C, यानि कि C ने 6 महीने के लिए investment किरी होगी, कितने investment करी होगी? उसको माल लेते हैं, Y, तो यह इनकी investments और time का ratio आगया, और यही बराबर होता है किसके? profit के ratio के भी, profit का ratio दे रखा है 1 इस्टू 4 इस्टू 5, correct? तो भई अगर ratio हमें दे रखा है, तो simply मैं अगर A इस्टू B का ratio देखूं तो कितना है? 1 इस्टू 4, तो A by B अगर करें, 1 by 4 के बराबर, तो कितना आएगा? A है 54,000 into 12, B क्या है? X into 8, तो यह 2 से गया 3, और फर्दर, यह 2 से गया 4, 2 times, तो हमारी जो X की value आएगी, cross multiply होने के बाद, वो कितने आजाएगी? 54 into 6, यह आजाएगा 30 और 24, तो 3, 2, 4 और यह 1000, तो 324,000 X की value आगई, ऐसे ही हम C की value निकाल लेंगे कैसे? कि A is to C क्या दे रखा है? 1 is to 5, तो A by C, 1 by 5 के बराबर है, यानि कि 54,000 into 12 upon Y into 6, 6 से 12 गया 2 times, और कुछ कट रहे गया? नहीं, तो हमारी जो Y की value आएगी यहां से, Y की value कितने आजाएगी? 24,000 into 2, 108, 108 into 5, यह कितना हो जाएगा? 540,000, तो यह आगई हमारी Y की value, हमसे क्या पूचा है? डिफरेंस बता है, पूचा है, between capitals of B and C, तो B और C की capital ही तो है, नहीं, X और Y, हमने यह यह जूम किया था, तो इनके बीच का डिफरेंस कितना हो जाएगा? 24,000 में, sorry, 540,000 में, 324,000 अगर हम घटाएगे तो कितना हो जाएगा? यह आपका बचेगा, 216,000, तो हमारा आंसर हो जाएगा, option number D, okay? next question क्या है, traveling at 60 km पर आर, a person reaches his destination in a certain time, he covers 60% of his journey in 2 by 5th of the time, at what speed should he travel to cover the remaining journey so that he reaches the destination right on time, तो भई यह बंदा 60 km कवर कर रहा है, एक घंटे में, ठीक है? फिर ही क्या हो रहा है, उसने, जो 60% है इस जर्नी का, 60% पहले बाद तो कितना होगा इस जर्नी का? हम गएंगे भई, 36 km होगा, 60%, वो इसने cover कर लिया, 2 by 5 time में, यानि कि, एक घंटे में होते हैं, अगर 60 minute, तो 2 by 5 कितना हो जाएगा भई? 24 minute, कि भई, 36 km तो इसने, 24 minute में cover कर लिया, अब इससे, यह जो बचावा डिस्टेंस है, cover इस हिसाब से करना है, कि पूरा एक घंटा ह लिया, यानि कि, यह जो बचावा डिस्टेंस है, कितना है भई, यह है 24 km, और 24 minute, यह चल चुका, तो अब इससे 36 minute और चलना है, क्योंकि भई, इससे एक घंटे में पूरा डिस्टेंस cover करना है, तो 24 km, यह 36 में अगर चलेगा, तो स्पीड कितनी आएगी भई, हमें तो यह आजाएगा 120 by 3, तो यह value आजाएगी 40 km per hour, हमारा answer क्या हो जाएगा, option number 3, अगला question क्या है, the lateral surface area of a cylinder is 352 cm square, if its height is 7 cm, then what is the volume, तो भी lateral surface area cylinder का क्या होता है, 2 pi rh, question में गिवन है, 352 के बराबर, तो यह कितनी हो जाएगी, pi की value 22 by 7 ले लो, 44 by 7 into r, height दे रखिये 7, यह बराबर है, 352 के 7 से 7 गया, 11 forza, यह जाएगा 11, 3, 2 times, 4 से यह गया, 8 times तो हमारी r की value आगई 8, अब हमारा पास radius आगया, height में दे रखिये, volume हम निकालेंगे, volume एक cylinder की क्या होती है, pi r square h, यानि की 22 by 7, r कितना है, 8 into 8 into height है, साथ, तो साथ से साथ गया, यानि की 64 into 22, या फिर 128 into 11, तो 128 into 11 क्या हो जाएगा, 128 लिखी रखा है, 128 यहां लेके तो, 8, 10, 4, 0, तो 1, 4, 0, 8 हा जाएगा हमारा answer, जो है option number D, next question क्या है, in a constituency, 55% of the total number of voters are males, and the rest are females, तो males कितने है भई, 55%, females कितनी है, बची हुई, 45%, आप क्या बोला, if 40% of the males are illiterate, ठीक है भई, 40% अगर illiterate है, तो कितना हो जाएगा भई, 10% इसका होगा, 5.5, यानि की 40 हो जाएगा, 22% के around, यह हो जाएगा कौन से, illiterate, तो literate कितने होंगे, बच होए, यानि की 33%, फिर क्या बोला है, and 40% of females are literate, भई, इसमें से 40% females literate है, तो 10% कितना होगा, सबसे बहल तो वो देख लो, 4.5, 40% कितना हो जाएगा, 18%, तो illiterate कितने हो गए, illiterate हो जाएगे, बच होए, यानि की 27%, अब क्या question में क्या बूच है, then by what percent is the number of literate males, यानि की, यह 33%, more than that of illiterate females, यानि की 27%, 33%, 27%, 27% से कितना जाएगा, भई, 6% जाएगा, compare किस से कर रहे है, illiter rate females है, यानि की 6 by 27% into 100, तो यह आजएगी 2 by 9, ठीक है, 2 by 9 into 100, तो 200 by 9, अब इसको हम और कैसे लिख सकते है, 1 by 9 क्या होता है, 11, 1 by 9, sorry, 100 by 9 कैसे लिखते हम, 11, 1 by 9, into 2 करेंगे तो 22, 2 by 9 आजागा हमारा answer, जो है option number 3, अब अगला question क्या है हमारा, 2 sine into 1 plus sine upon 1 plus sine plus cause कितना होता है, तो भई, यहाँ पे मैं simply theta कह रहा हूँ, a को 0 degree मान सकता हूँ या 90 degree मान सकता हूँ, क्यों, क्योंकि अगर मैं ऐसा करूँगा, तो जो मेरा denominator है वो 0 नहीं बन रहा, ठीक है, तो यह infinity में नहीं जाएगी मेरी equation, main बात यह है, ठीक है भई, तो मै एक काम करता हूँ, मैं a को 0 degree लेके देखता हूँ, अगर मैं a को 0 degree लेता हूँ, तो यह जो sine a है, यह 0 हो जाएगा, और 0 के साथ कुछ भी multiply होगा, हमारा answer क्याएगा, 0, तो बस अब आप देख लो भई, a 0 degree लगाने पे, कौन सी equation में, 0 हमारा answer आ रहा है, यहाँ पे sine कितना हो जाएगा, sine 0 हो जाएगा, 0, cos 0 कितना हो जाएगा, 1, तो 1 minus 1 हो जाएगा, 0 के बराबर, तो बिल्कुल सही है answer, अगली equation में देखते है, 1 minus, sine a 0 हुआ, तो यह 0 ही हो गया, तो हमारा answer आएगा, यहाँ पे 1, तो यह नहीं हो सकता, इसमें क्या होगा, 1 plus cos a, यानि कि 1, तो हो जाएगा, 2, 2 minus 0, तो यहाँ पे 2 answer आ रहा है, तो यह भी हमारा answer नहीं होगा, हमारा original answer तो 0 है, अगले equation में, भाई, यह वाली equation मन जाएगी 0, तो 1 plus 0, 1 होगा, तो यह answer भी नहीं हो सकता, हमारा answer होगा, option number a, अब अगला question क्या है, if 2 root 2x cube minus 3 root 3y cube is equal to root 2x minus 3 root 3y, और यह equation, और हमें बतानी, a square plus b square minus c square, अभी same question, इस type के कितने बार हमने करें, अगर आपने pre वाले sets मेरे करें होंगे, जो हमने करार रखे हैं, 21 sets है total, तो हर एक set में इस type का question आया ही था, ठीक है, तो भी same question है, उन्होंने आपर उठा दिया, क्या फंडा यूज हो रहा हो आपे, यह ज अब a cube minus b cube में क्या होता है, identity, a minus b होता है न, पहले, तो यह हो जाएगा, root 2x minus root 3y, into a square, तो इसमें हो जाएगा, 2x square, plus b square, b square हो जाएगा, 3y square, plus ab, यानि की, root 6xy, root 6xy, ठीक है, अब यहाँ पे, equal to दे रखा इसके, तो भी यह तो आपस में cancel हो जाएगा, तो आप compare करो, इस equation को इस से, तो हमारा a क्या आजाएगा, 2 के बराबर, b आजाएगा, 3 के बराबर, और c आजाएगा, minus, sorry, यह प्लस ही रहेगा, plus root 6 के बराबर, तो हमारे पास a, b, c की value आगई, a square, plus b square, minus c square हमसे बूचा है, तो a square क्या हो जाएगा, 4, b square क्या हो जाएगा 9, और c square कितना हो जाएगा भई, root 6 का square यहने की 6, तो 4 plus 9 minus 6 कितना हो जाएगा, 7 के बराबर, हमारा answer आजाएगा, option number 1, next question क्या है, the sides of a triangle are 11, 60 and 61 cm, what is the radius of the circle, circumscribing the circle, तो यह देखते आपको पहल तो पता चल जाना चाहिए, यह triplet है, क्यों, अब यह तो number भी बड़े बड़े दे रखे हैं, तो triplet आप कैसे बता दो गए है, triplet है, तो आप simply यह चीज़ करे करो, भाई, triplet में क्या होता है, pythagoras लगता है, pythagoras क्या होता है, सबसे बड़ी वाली side, जो इस case में कहा है, 61, उसका whole square, किसके बराबर होता है, बचिवी 2 sides के square के, यानि कि 60 square, plus 11 square, तो आप सोचके, आप क्या करे करो, जो दो बड़ी sides है, उनके square को minus कर दिया करो, यानि कि 61 square minus 60 square, तो अब यह क्या लगता है, यानि कि यह हो जाता है, 61 plus 60 into 61 minus 60, तो यहाँ पर क्या आ गया, 121 के बराबर, अब यह कि कि बराबर होगा, सबसे छोटी वाली side के square के बराबर, यानि कि 11 square के बराबर, तो एकदम correct आ रहा है, इसका मतलब है triplet है, तो आप simply क्या करे करो, सबसे छोटी वाली side का square करो, 121 यहाँ पर आया, और जो दो बड़ी वाली sides है, उनमें a plus b, a minus b लगा दो, तो यहाँ पर a plus b मैंने लगाया, तो 60 plus 61, 121 हो गया, a minus b तो 1 है, तो simply 121 मैंने कि बराबर आ रहा है, तो आप simply ऐसे बता सकते हो, कि बढ़ी बड़े numbers भी अगर दे रखे हो, और आपको लगे कि यहाँ पर triplet की possibility है, तो आप ऐसे check कर लिए अगर हो, ठीक है, अब यह हमारे पास triplet आ गए, यानि कि एक pythogars theorem, यह right angle triangle है, हमसे क्या बूचा है, radius of the circle circumscribing the triangle यानि कि circum radius पूचा है, तो किसी भी right angle triangle का circum radius क्या होता है, hypotenuse का half, हमारे case में hypotenuse कितनी अभी 61, यानि कि 61 का half जो होगा, 30.5 यह हो जाएगा हमारा answer, अगला question क्या है, अभी rows upstream a distance of 28 km in 4 hours, and rows downstream a distance of 50 km in 2 hours, to row a distance of 44.8 km in still water, he will take how much? तो भी हमें पहले तो still water की speed निकालनी पड़ेगी, वो कैसे आएगी, still water की speed क्या होती है, upstream की speed, plus downstream की speed upon 2, ठीक है, upstream की speed क्या है भी, distance 28 km कवर कर रहा है वो, 4 घंटे में, यानि कि 28 by 4 कितना हो जाएगा, 7, 7 km पर आर है upstream की speed, downstream की speed कितनी है, वो 50 km कवर कर रहा है, 2 घंटे में, यानि की 25 km पर आर speed है, downstream की, तो upon 2, ये value कितनी आजएगी, 32 by 2, यानि की 16 km पर आर, अभी आगई हमारी speed of, speed of boat in still water, अभी still water में speed हमारे पास आगई, हमें या पर distance दे रहा है, कि still water में कितना कवर कर रहा है, 44.8, तो अगर distance पता है, हमारे को speed भी पता है, तो हम time निकाल सकते है, ये कितना आजाएगा, ये जाएगा 16 से, 2 times, तो 32 बचेगा 12.8, तो ये आजाएगा 0.8 के बराबर, क्यों, 16, 8 जा क्या होता है, 128, ठीक है, तो 2.8 होगा हमारा answer, जो है option number 1, अगला question क्या है, when 12, 16, 18, 20, and 25 divide the least number x, the remainder in each case is 4, but x is divisible by 7, what is the digit at the thousand place in x, तो क्या बोला है भी, एक number है x, जो इन 5 नंबर से जब divisible होता है, तो क्या दे रहा है remainder, 4 दे रहा है, ठीक है, तो सबसे पहले तो हम इनका LCM ले लेंगे, LCM कितना हैगा भी, 12 को मैं लिख लूँगा 4 into 3, 16 को लिख लेता हूँ 4 into 4, 18 को लिख लिख लिए 9 into 2, 20 को लिख लि उसको pick कर लेंगे, तो सबसे वहले हम देखता है 2, गई 2 का सबसे जादा factor कहाँ पर है, हम देखेंगे भी इस number में 16, 16 से जादा और कहीं तो 2 का factor यूज हो नहीं रहा है, तो हम 16 को pick कर लेंगे, फिर देखता है 3, गई 3 का maximum factor कौन सा use हो रहा है, हम देखेंगे या पर 9 यू 25 यानि कि 72 इंटू 50 या 36 इंटू 100 कितना हो जाएगा 36 100 तो यह आगया हमारा LCM तो जो हमारा number होगा least number x और जो हमारा remainder 4 भी दे वो क्या होगा 3600 के अब यह तो number divisible है since वो 4 remainder दे ले तो हमने plus 4 कर दिया आप क्या बोला यह number साथ से भी divisible है तो यह अगर साथ से divisible हुआ तो मारे पास क्या बचेगी equation यह आजाएगा आपका 7 यह गया 5 से बचा 35 10 10 कितना होगा 7 बचा 3 0 और 4 ज़र 28 बचा 2 तो 2 remainder बचेगा यहाँ पर यानि कि 3 5 9 8 के अपॉन 7 यह तो भई एकदम divisible है तो बचेगा क्या 2 के प्लस 4 अपॉन 7 अब जो चीज है यह हमें देखने हैं कि यह पार्ट भी हमें 7 से divisible करना है ठीक है अब यह पार्ट 7 से divisible कैसे होगा यह पार्ट 7 से divisible कब होगा भाई K की वैलियू अगर मैं 1 लूँ तो क्या आएगा 6 बच 7 divisible नहीं है K की value अगर 2 है तो क्या बनेगी 8 by 7 divisible नहीं है 3 लोग तो कितनी आएगी 10 by 7 divisible नहीं है 4 लेते हैं तो 12 by 7 divisible नहीं है अगर 5 लेते हैं तो 14 by 7 divisible है यानि कि अगर मैं K को 5 ले रहा हूं तो equation क्या रही है 14 by 7 और यह perfectly divisible हो रहा है 7 से तो अब यह part भी divisible होगा साथ से यह तो हमारा divisible थाई तो हमारी value क्या आगई K की value आगई 5 अब K की value 5 आगई तो हमारा नंबर क्या था भई 3600K plus 4 यानि कि 3600 into 5 plus 4 यह आ जाएगा हमारा number तो यह number किसके बराबर होगा 36 into 5 कितना होता भई यह आजाएगा आपका 150, 150 और 30 यानि कि 180 और यह 1000 और यह 4 प्लस 4 तो यह value आजाएगा 18004 के बराबर हमसे पूछा है 1000 प्लेस पे कौन से डिजिट है तो यह होगी unit यह होगी tens, यह होगी hundreds और यह होगी thousands यानि कि 8 हो जाएगा हमारा answer जो है option number 2 अब अगला question किया हमारा if the diameter of a base of cone is 42 cm and its curved surface area is 2310 cm2 then what will be its volume in cm3 तो भई एक cone है यह होगी हमारा cone अब यहाँ पे इसका जो base का radius है वो हमें दे रखा है diameter 42 से तो radius होजाएगा 21 ठीक है curved surface area दे रखा है 2310 तो curved surface area एक cone का क्या होता भई pi r l l क्या होती हमारी slant height तो यह दे रखे 2310 के बराबर radius हमें पता ही 21 है 22 by 7 into 21 into l यह बराबर है 2310 के तो यह गया 7 से 3 times और यह 3 से यह गया कितना 77 times तो 770 यह हो गया और 22 गया 11 से 2 times यह गया कितना 7 से 70 हो गया तो l की value क्या आ गई 70 by 2 यानि कि 35 अब slant height आ गई है हमारी वह slant height क्या होती है under root h square plus r square यानि कि अगर मेरे को h निकाल ला हो यहां से तो यह क्या होगा under root l square minus r square slant height आ गई मेरी 35 radius था मेरा 21 तो वह a plus b a minus b अगर लगा हूँ यह कितना हो जाएगा 14 तो यह आ जाएगा 14 into 4 into 14 जो बरावर होगा under root तो यह under root क्या 14 का square हो जाएगा और 2 का square यानि कि 14 into 2 हो जाएगा 28 के बरावर तो हमारी जो height आएगी वह आएगी 28 अब हमें volume निकाल ली है तो volume क्या होती है 1 by 3 pi r square h तो 1 by 3 pi क्या हो गया 22 by 7 radius हमारा 21 तो 21 का चलो 21 को ऐसे रहन देता है 21 into 21 height आगे हमारी 28 तो 7 से 21 गया 3 times 3 से 20 गया 7 times तो कितना हो जाएग 22 into 21 into 28 यह equation बची 28 into 21 कितना हो जाएगा वही 280, 280, 560, 560 और 28, 588 तो 22 into 58 अब यह कितना आजाएगा 21 into 58 into 2 करेंगे तो कितना हैगा 1000 और 174 1176 तो 1176 को अगर 11 से मल्टिप्लाई करना है तो क्या लिखो 1176 यहाँ पे 1176 यहाँ पे और add कर दो 6, 7, 6 कितना हो 13 बचेगा 9, 2, 1 तो 129, 36 हो जाएगा मारा answer जो हाँ option number 2 अब अगला question क्या बार? A train traveling at a speed of x km per hour crossed a 200 meter long platform in 30 seconds and overtook a man walking in the same direction at the speed of 6 km per hour in 20 seconds then what is the value of x? तो क्या बोला होई? एक train एक platform को cross करती है तो आपके लिए इस question को solve करने के लिए आपको इतना बतावना चाहिए कि बढ़ी जब भी train एक platform को cross करती है तो distance कितना कवर करती है? जो train की length होती है वो plus length of platform तो train की जो length है हमने मान ली वो है L के बराबर ठीक है? तो platform cross करने के लिए वो कितना distance कवर करेगी? L plus 200 कितनी देर में उसने कवर किया? 30 second में तो यह आ गए हमारी distance upon time यानि की speed speed क्या देर रखे हमे? x km पर आर तो भी सिंस यह km पर आर में तो इसको हम m per second में बदल देते हैं 5 by 18 से multiply कर लेते हैं यह 30 अगर इस तरफ ले जाए तो कितना हो जागा? 6 5 za 6 3 za यानि की 25 x by 3 बराबर आ गया L प्लस 200 के यह तो आ गया जब train ने platform को cross किया अब वो क्या गहा रही है? question क्या गहा रहा है कि यह train एक आदमी को भी overtake करती है और वो आदमी चल रहा है 6 km पर आर की speed से तो अगर कोई train किसी pole या किसी आदमी को overtake करे तो कितना distance cover करती है same वो ही distance जो उसकी length हो यानि कि इस case में हो जाएगी L L upon वह speed कितनी है speed इस case में होगी relative speed क्योंकि आदमी भी चल रहा है और same direction में चल रहा है तो relative speed कितनी हो जाएगी x minus 6 km पर आर ठीक है? x minus 6 km पर आर relative speed होगी और हमें यह meter per second में करनी है तो 5 by 18 से multiply भी कर लेते है यह बराबर किस के है? 20 second के तो यहापे लिख लिखिया 20 तो L की value हैं से क्या आगई? x minus 6 into 20 into 5 कितना हो जाएगा? 100 by 18 या फिर 9 by यह हो गया 50 तो यह आगई L की value हैं से इस L की value को हम उपर all equation में replace कर देंगे तो क्या हैगा? x minus 6 into 50 by 9 plus 200 is equal to 25x by 3 ठीक है? खोलो इसको कितना हैगा? 50x by 9 minus यह हो जाएगा आपका 2 और 3 यानिकी 100 by 3 plus 200 equal to 25x by 3 तो 25x by 3 को इस साइड ले आएगे तो यह कितना हो जाएगा? 20 75 ठीक है तो यह value आजाएगी आपकी 600 minus 100 यानिकी 500 by 3 बराबर हो जाएगा 25x by 3 minus 50x by 9 यानिकी 25x by 9 बराबर हो जाएगा 500 by 3 के 3 से यह गया 3 times 25 से यह गया 20 times तो x की value आजाएगी 20 x 3 यानिकी 60 तो मारा answer आजाएगा option number C अब अगला question क्या है? A and B started their journeys from x to y and y to x respectively after crossing each other A and B completed the remaining parts of their journeys in 6, 1 by 8 hours and 8 hours respectively if the speed of B is 28 km per hour then the speed of A in km per hour is how much? तो बही यह distance है x, y a जा रहा है x से y की तरफ और B आ रहा है y से x की तरफ यह लोग यह common point m पर मालो meet करें और उसके बाद क्या हो रहा है? वही जैसे यह लोग meet करें तो A जब आगे y की तरफ बढ़ रहा है तो यह m y distance यह cover कर रहा है 6, 1 by 8 hours में और B m से x की तरफ जो distance जा रहा है वह कितनी तरफ में cover कर रहा है? 8 घंटे में तो यह meeting time होता है इस case में जब हमें ऐसे दोनों times break up करके दे रख्या हो तो यह meeting time होता है यह क्या होता है? इनका product का under root यानि की under root 8 into 6, 1 by 8 कितना हो जाएगा भई? 49 by 8 तो 49 by 8 तो यह कितना आजाएगा? under root of 49 यानि की 7 hours के बराबर तो इसका मतलब क्या होँआ? कि 7 घंटे में यह लोग यहाँ पर मिलते हैं तो meeting time हमारा क्या आ गया? यह लिख लेते है meeting time time आजाएगा 7 hours ठीक है? अब 7 घंटे में यह लोग मिल रहे है distance कितनी दिर में काउर कर रहे है? 8 घंटे में speed है उसकी 28 km पर आ यानि कि यह distance कितना होगा? speed into time तो 28 into 8 कितना हो जाएगा? 160 plus 64 यानि की 224 km तो यहाँ से हमने यह conclude किया कि X A X M distance किया है? 224 km अब A M तक कितनी दिर में पहुच रहा है? meeting time जितनी दिर में था? यानि की 7 घंटे में 7 घंटे में अगर A M तक पहुच रहा है तो भई A X M distance है कितना? 200 24 और A पहुच रहा है 7 घंटे में यानि की उसकी speed कितनी होगी? 32 km पर आ तो मारा answer आजाएगा option number D अब अगला question क्या है हमारा? If root 2 plus root 5 minus root 3 into k is equal to 12 minus 12 then what is the value of k? तो मैं क्या करेंगी? k की value यहाँ पर क्या जाएगी? minus 12 upon root 2 plus root 5 minus root 3 rationalize कर दो कितना हैगा? root 2 plus root 5 plus root 3 upon root 2 plus root 5 minus root 3 नीचे क्या लग जाएगा? A minus B A plus B तो यह हो जाएगा minus 12 into root 2 plus root 5 plus root 3 sorry minus है ना नीचे plus है plus root 3 upon यह time हो गई A यह time हो जाएगी B तो A plus B A minus B लगाएगे तो क्या हैगा? A square A square हो जाएगा आपका root 2 का square यहनकी 2 root 5 का square 5 7 plus 2 root 10 तो 7 plus 2 root 10 minus 3 तो यह value कितने आजाएगी? यह आजाएगा minus 12 into root 2 plus root 5 plus root 3 upon 4 plus 2 root 10 तो 2 common लिया मैंने कितना आजाएगा? 2 plus root 10 2 plus root 10 तो 2 से यह गया 6 times अब इसको तुबार rationalize कर दो तो 2 minus root 10 से multiply गया divide गया 2 minus root 10 नीचे वाली equation क्या बन जाएगी? नीचे वाली equation हो जाएगी 4 minus 10 यानि कि minus 6 के बराबर हो जाएगा है minus 6 और minus 6 से उपर का minus 6 cancel हो गया तो equation क्या बज़ी? root 2 plus root 5 plus root 3 into 2 minus root 10 तो multiply कर लो कितना आएगा? बसे इतना ही दे रखाएगा यह exact हमाए हमारा पास answer मिल भी जा तो यह हमें बताना था option number D हो जाएगा हमारा answer अगला question क्या है? the volume of a right pyramid is 45 root 3 cm cube and its base is an equilateral triangle with side 6 cm then what is the height of the pyramid? तो बहुए किसी भी pyramid की volume क्या होती है? 1 by 3 उसके base का area since यह equilateral triangle है तो उसका area क्या हो जाएगा? root 3 by 4 a square a क्या है? 6 यह जैनिकि 36 यह बराबर हो जाएगा किसके? और यह हाँ area into height into height यह बराबर आजाएगी volume के तो volume क्या दे रखिया भी? 45 root 3 तो root 3 से तो root 3 गया 3 से यह गया कितना? 12 times 4 से 12 गया 3 times तो h की value आ गई 45 by 3 यानि की 15 तो मारा answer आ जाएगा option number a ठीक है? अगला question क्या है? एक a square plus b square plus c square plus 96 is equal to 8 into a plus b minus 2c then what is the value of this equation? तो ऐसे questions में क्या करेंगे? सारी चीज़ों को left hand side ले जाएगे left hand side ले जाएगे तो a square minus 8a plus b square minus 8b plus c square plus 16c ये बराबर है कि plus 96 बराबर हो जाएगा 0 के तो हम इन equations को क्या करेंगे? एक perfect square बनाएगे वही a square minus 8a तो अगर मैं यहाँ पे 16 add कर दू तो ये क्या बनेगी equation? ये बन जाएगी मेरी a plus 4 का whole sorry a minus 4 का whole square correct? a square plus 16 हो जाएगा और minus 8a तो हमारे पास है similarly ये equation भी क्या हो जाएगी? b minus 4 का whole square अगर मैं यहाँ पे 16 add कर दू और ये equation कैसे हो जाएगी? यहाँ पे 2ab क्या है? a plus b ka whole square क्या होता है? a square plus b square plus 2ab since इस case में अगर मैं 16c को 2ab मानू तो equation कैसे हो जाएगी? 2 into 8c एक variable तो मेरे को पता ही है c है तो दूसरा यहाँ से क्या आ गया? 8 तो यहाँ पे क्या हो गए? c plus 8 का whole square तो c plus 8 का whole square क्या हो गया? c square plus 64 तो यहाँ पे मेरे को 64 भी add करना पड़ेगा अभी मैंने 3 चीज़ add कर दिया हाँ पे 64, 16 और यह 16 यानि कि total 96 मैंने add किया है तो मैं subtract ही भी कर हुआ क्योंकि equation को तो मैं change कर नहीं सकता है तो मैंने minus 96 किया तो minus 96 जैसे ही किया तो यह दोनों तो आपस में cut गए हमारे पास equation क्या आई? a minus 4 का whole square plus b minus 4 का whole square plus c minus c plus 8 का whole square बराबर 0 अब जब भी ऐसी square की terms 0 के equal आजाए तो हम क्या करेंगे? यह जो factors n के वो भी क्या हो जाएंगे? 0 के बराबर यानि कि a minus 4 बराबर हो जाएगा 0 के तो a की value हो जाएगी 4 b की value भी हो जाएगी 4 और c की value हो जाएगी minus 8 अब हमें क्या बताना है? under root a b तो a b कितना हो जाएगा? 16 minus b c b c कितना हो जाएगा? minus 32 यानि कि minus minus हो जाएगा plus तो plus 32 plus c a c a कितना हो जाएगा? minus 4 into minus 8 into 4 यानि कि minus 32 तो 32 से 32 गया under root 16 कितना हो जाएगा? 4 के बराबर हमारा answer आजाएगा option number 2 अब इस question में क्या बुचा है the sum of digits of a two digit number is one by seven of a number the unit digit is four less than the tenth digit if the number obtained or reversing its digits is divided by seven then the remainder will be how much तो भी मान लेता हमारा number है xy ठीक है अब यहाँ का बोला sum of digits of two digit number यानि की x plus y यह क्या है one by seven of the number तो xy number को हम कैसे लिखेंगे 10x plus y correct तो यह आगए हमारी एक equation और क्या बोला है the unit digit is four less than the tenth digit यानि की यह जो y है यह क्या है x से चार less ठीक है तो यहाँ पर y की value गुट कर दो तो 2x minus four बराबर आजाएगा one by seven 10x plus y की value हो गई plus x minus four तो यहाँ से यह equation क्या बनेगी यहाँ जाएगा 2x minus four बराबर into seven कर दो और यहाँ जाएगा 11x minus four तो यहाँ जाएगी 14x minus 28 बराबर 11x minus four के तो 3x की value आजाएगी 28 minus 4 यानि की 24 x की value आजाएगी 8 x की value अगर 8 हा गई तो y की value आजाएगी 4 अभी क्या बोल रहा है इस number को reverse कर दो यानि की जो यह 84 था अब हम reverse कर देंगे तो हो जाएगा 48 अब 48 को 7 से divide कर दो remainder बताओ इस 48 को अगर मैं 7 से divide करूँगा तो कितने times जाएगा 6 से जाएगा 42 बचेगा क्या 6 आजाएगा remainder तो हमारा answer आजाएगा option number A अब अगला question क्या हमारा If each interior angle of a regular polygon is 128 4 by 7 then what is the sum of the number of diagonals and the number of its sides तो भी number of diagonals क्या होते है n into n minus 3 by 2 n क्या होता है number of sides of polygon तो सबसे बेले तो हमे n निकालने है diagonals निकालने के लिए तो n के value कैसे आएगी वही किसी भी polygon का जो internal angle होता है वो किसके बराबर होता है internal angle इस case में क्या है 128 4 by 7 तो यह हो जाएगा 120 into 7 हो जाएगा 840 840 हो और यह 56 896 यहनिकी 900 by 7 degree यह बराबर होगा n minus 2 pi upon n के बराबर ठीक है यह होती है equation internal angle की अब यहां से हम cross multiply करते हो और क्या निकालेंगे n की value निकालेंगे तो pi को पहले क्या करो 180 put कर दो pi 180 आ गया तो यह गया कितना 5 times तो n 5n बराबर हो जाएगा 7n minus 14 के तो 14 बराबर हो जाएगा 2n के और n के value आ जाएगी 7 अब n के value 7 आ गई यानि क्या है total number of sides of polygon हम निकाल सकते हैं यहां से diagonals भी 7 into 7 minus 3 हो जाएगा 4 upon 2 तो diagonals आ जाएगा हमारे 14 अब diagonals आ गए 14 side है हमारी 7 तो total कितने आ गया भी 21 तो मारा answer आ जाएगा option number D ठीक है अब अगला question क्या हमारा in a school 4 by 9 of the number of students are girls and rest are boys तो भी 4 by 9 अगर पूछ रहे तो आप simply total बच्चे मान लो 900 है ठीक है तो 4 by 9 यानि कि जो girls है वो कितने हो जाएगे 400 और जो boys है वो कितने हो जाएगे 500 ठीक है अब आगे क्या बोल रहा है 3 by 5 of the number of boys are below 12 years of age 3 by 5 क्या हो जाएगा भी 300 यानि कि 300 बच्चे क्या है less than 12 years of age और क्या बोल रहा है and 5 by 12 of the number of girls तो 5 by 12 कितना हो जाएगा भी यह हो जाएगा आपका 2000 by 12 यानि कि 1000 by 6 500 by 3 500 by 3 लड़किया क्या है 12 साल से उपर है 12 या 12 साल से उपर तो greater than or equal to 12 अब हम से क्या बोल रहा है if the number of students below 12 years of age is 480 then 5 by 18 of the total number of students of the school will be how much तो भी 12 साल से नीचे कितने बच्चे है यहां से हमने निका ली थे 12 साल से नीचे 300 लड़के लड़किया कितनी नीचे है भी 12 साल से नीचे 400 तो थी total लड़किया 400 में से 500 by 3 तो है 12 यह 12 से उपर तो बच्चे हुई कितनी होगी 400 माइनस 500 by 3 तो यह आजागा 1200 माइनस 500 700 by 3 यह लड़किया है 12 साल से कम की उमर की तो यह हो गई लड़किया 700 by 3 लड़के हो गई 300 तो टोटल लड़किया टोटल बच्चे कितनी होगी 12 साल से कम उमर के 700 by 3 प्लस 300 करेक्ट कुईस्चिन में इसकी वैल्यू दे रख्ये 480 के बराबर ठीक है भई अगर यह कुईस्चिन में वैल्यू दे रख्ये हमें क्या होताना है 5 by 18 of total number of students टोटल number of students हमने एजूम करें दे 900 तो पहले तो हम 900 की वैल्यू निकाल लेते अगर यह 480 के बराबर है तो पहले तो इसको देखो 1600 by 3 बराबर हो जाएगा 480 के एक 0 गया 16 से यह गया कितना 3 times और 10 की वैल्यू आगए हमारी 9 10 की वैल्यू 9 है तो 900 की वैल्यू कितने हो जाएगी 90 से multiply गर दो 900 की वैल्यू हो जाएगी 810 ठीक है अब 810 है क्या टोटल स्टूरेंट्स भई 900 की वैल्यू हमने निकाल ली कितना ही 810 हमें बताना है 5 by 18 of 5 by 18 of 810 तब यह वैल्यू कितने हो जाएगी 9 2 जा यह गया 9 90 से 2 से गया 45 ताइम 45 इंटो 5 कितना आजाएगा 225 हमारा आंसर आजाएगा option number D अब next question क्या हमारा When 7897 8110 and 8536 are divided by a greatest number X then the remainder in each case is same the sum of digits of X is how much तो भई हमें इस के लिए क्या करना पड़ेगा HCF निकालना पड़ेगा तो इन 3 number का HCF 97, 8110 8536 इनका HCF कैसे निकालेंगे हम पर सबसे हल तो इनका difference निकाल लो इनका difference कितना आएगा यह आएगा आएगा आपका 2 223 नहीं 213 तो 213 के बराबर इन दो का difference कितना आएगा यह आएगा आएगा आपका 426 तो 213 क्या है यह 426 का ही एक factor है यह आएगा हमारा जो HCF हो जाएगा वो क्या हो जाएगा 213 तो 213 हमारा HCF हो गया और हमें क्या बताना है sum of digits बतानी है तो sum of digits क्या हो जाएगा 2 plus 1 plus 3 यानिकी 6 तो मारा answer हो जाएगा option number D अगला question क्या है one of the factors of 8 की पावर 2K plus 5 की पावर 2K where K is an odd number K क्या है odd number तो भए आप K को 1 ले लो तो कितना हो जाएगा यह 64 की पावर 1 64 की पावर 1 plus कितना 25 की पावर 1 25 की पावर 1 तो मारा एक factor क्या आजाएगा एक factor तो मारा 89 ही आ गया अगर आप मानलो इसको 3 भी लो 64 की पावर 3 plus 25 की पावर 3 तो भए AQ plus BQ का सबसे बहला factor क्या होता है A plus B होता है तो मारा A plus B factor आ जाएगा 64 plus 25 तो answer हो जाएगा option number A अब अगला question क्या है हमारा under root cot theta plus cos theta upon cot theta minus cos theta तो cot theta को तो पहले cos theta upon sin theta लिख लो क्या बनेगी equation cos theta common आ जाएगा यह आ जाएगा 1 upon sin theta plus 1 नीचे क्या आ जाएगा cos theta common 1 upon sin theta minus 1 ठीक है cos theta से cos theta cancel out हो जाएगा तो हमारा equation क्या हो जाएगा under root 1 plus sin theta upon 1 minus sin theta अब हम क्या करेंगे rationalize कर देते हैं यह आ जाएगा sin theta यह 1 plus sin theta तो उपरवा लिकेशन क्या हो जाएगा 1 plus sin theta का square तो under root हट जाएगा क्या बज़ेगा 1 plus sin theta नीचे हो जाएगा 1 minus sin square theta जो होता है cos square theta के बराबर under root से square हट जाएगा क्या बज़ेगा cos theta तो यह हो गया 1 upon cos theta जो होता है secant theta plus sin theta upon cos theta क्या होता है 10 theta तो मारा answer आजागा secant theta plus 10 theta जो है option number D अगला question क्या है if 5 sin theta minus 4 cos theta is equal to 0 and theta is greater than 0 and less than 90 then what is the value of this equation ठीक है भई यहां से 5 sin theta बराबर आजागा 4 cos theta के यानि कि मैं कह सकता हूं sin theta by cos theta जो होता है 10 theta के बराबर वो आजागा 4 by 5 अब इस equation में एक काम करो cos theta से डिवाइड कर दो numerator और denominator को हमारी equation क्याएगी 5 tan theta minus 2 upon 5 tan theta plus 3 correct tan theta की value हमें पता है 4 by 5 है तो उपर की equation क्या हो जागी 4 minus 2 upon 4 plus 3 तो हो जागा 2 by 7 हमारा answer आजाएगा option number 1 अब इस set का last question है इसमें क्या बोला है इसमें क्या बोला है the sides A, B and A, C of A, B, C are produced to point P and Q respectively if the bisectors of C, B, P and B, C, Q meet at R if the measure of angle A is equal to 44 degree then what is the measure of angle half of angle B, O, C तो सबसे पहले तो एक triangle बना लो योगा हमारा A, B, C इन्होंने क्या बोला A, B को यानि कि इस side को extend किया A, C को इन्होंने extend किया और किस point पे? योगा point P, योगा point Q अब angle bisectors of angle CBP तो CBP कौन सा है बही? ये angle इसका bisector ठीक है? तो external bisector की बात हो रही है मतलब और B, C, Q यानि कि ये angle इसका bisector अब ये external bisectors अगर meet कर रहे है तो ये क्या बन गया? एक center बन गया ठीक है? हमें angle A की value दे रहे है 44 degree तो हमें पता है भी ये x center से जो angle होता है क्या होता है? 90 minus जो angle इसके opposite होता है opposite vertex पे 90 minus उसका half यानि कि 44 का half ये कितना हो जागा? 90 minus 22 68 degree के बरावर तो ये angle आ गया 68 degree हमसे क्या बुचा है? half of angle B, O, C तो ये point तो क्या था भई? ये point था R तो O का तो कहीं जिकर ही नहीं है मेरे ख्याल में B, R, C ये angle की बात कर रहे होंगे क्योंकि O तो हमें कई mention ही नहीं है question में ठीक है? तो अगर B, R, C लेके चलते हैं तो 68 degree का half कितना हो जागा? 34 degree हमार answer आजएगा option number D तो ओकी गाईस ये थे इस part के questions हमने अब तक कर लिए है 75 questions complete next 25 questions भी हमें जल्द लेके आऊंगा तब तक कोई भी अगर doubt है तो please comment section में आप mention कर सकते हो बाई बाई and take care